और भी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाईए रेगुलर अपडेट के लिए हेलो फ्रेंड्स जैसिक रश्टना वेलकम टू मैर चैनल कुकिंग मास्टर के पी मेरे किचन में आपका दिल से स्वागत है आज मैं आपके लिए गुड़ नारेल के मुदख लेके आई हूँ और नारेल को एकदम इजी ट्रिक के साथ आज हम पोड़ेंगे फ्रेंड्स तो चलिए स्टाट करते हैं सबसे पहले फ्रेंड्स हम एक नारेल ले लेंगे इस प्रकार से और इस नारेल को मैंने छिल लिया है उपर के जो रेस से छिल के रहते उसे निकाल दिया है अब हम एक स्कूरू ट्राइवर से उसकी ये जो तीन आख रहती है उसमें से छेद कर लेंगे ये एक बहुत कमजूर होती है ये देखी फ्रेंड्स इजी लिचेद हो गया ये ये देखी आपके सामने ये पूरा अंदर गया अब फ्रेंड्स हम इसका पानी निकाल लेंगे सारा पानी निकालने के बाद अब मैंने गैस ओन कर दिया है और नारिल को इस प्रकार से गुमाते हुए हम अच्छे से से शेख लेंगे गैस की फ्लेम को में फूल कर देती हूँ ये देखे फ्रेंड्स नारिल का पानी आप ऐसे ही पी लीजिए वो बहुत ही हल्थी होता है ये देखे फ्रेंड्स बस तीन मिनिट हुए है और ये रेखे नारिल पटने लगा है इस प्रकर फ्रेंड्स गैस पर सेखने से अंदर की जो नमी होती है वो सुख जाती है और ये इजी ली फटने लगता है ये देखे अब हम गैस ओफ कर देंगे गैस ओफ करने के बाद फ्रेंड्स अब मैं इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ तो इस प्रकार से फ्रेंट्स नैरल को गरम करने पर उसके सारे पीसेस इजीली निकल जाते हैं, अब मैं इसके चोटे-चोटे पीसेस कर लेती हूँ और इसे मिक्सर जार में ग्रैंड कर लेंगे, आप चाहो तो ग्रेटर से ग्रेट करने के बाद भी मोदक बना सकते हो, तो हम इसे कटोरी में निकाल लेते हैं, कटोरी में निकालना इसलिए ज़रूरी है फ्रेंट्स ताकि हम मैजर्मेंट कर सके, ताकि हम बाद में उससे हाफ शुगर ले या फिर गुड ले, आज मैं गुड के साथ बनाऊंगी मोदक, गैस पर मैंने कड़ाई रख दिये के हुए नारेल को डाल देंगे , शलो फ्लेम पर फ्रेंट्थ हम इसे भून ऴहाँ लेंगे बीना घी डाले , नारेल में अपना यह यह वाइल जादा रहता है , इसलिए इसमें घी डालने के जरूरत नहीं है , गैस की फ्लेम स्लो ही रखना है फ्रेंट्स ये देखे फ्रेंस पांच मिनिट हो चुके मुझे नारेल का कलर भी चेंज हो चुका है थोड़ा सा गैस की फ्लेम को मैंने थोड़ी सी बढ़ा ली थी, मेडियम कर ली थी और ये देखें इस प्रकार से शुका सुका हो जाएगा नारेल तब हमें इसमें चीनी या गुड़ा इट कर देना है पहले नारिल गिला गिला रहता है उसे थोड़ी देर भुनने के बाद जब वो इस प्रकार से हो जाए सुखा-सुखा तब हमें उसमें गुडिया चीनी आड़ कर देनी है मैं गुड़े आड़ कर रही हूँ, हाफ कटोरी गुड़ लिया था मैंने गुड़ को भी मिक्स कर लेंगे, अब फ्रेंट्स मैंने इस फ्लेम को स्लो कर दिया है यह देखे, घुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो जुका है, अब हम गैस की फ्लेम आफ कर देंगे और इसे इस प्रकार से चला कर ठंडा कर लेना है, या तो आप दूसरे बाउल में निकाल लीजे इसे और थोड़ा सा ठंडा कर लीजे अब यह देखे फ्रेंट, यह हलका हलका गरम है, पूरा ठंडा नहीं हुआ है, अब हम मोदक मोल ले लेंगे मोदक मोल को मैंने गी से ग्रीज कर लिया है, इसे बंद करके थोड़ा सा बेटर को इस प्रकार से दबाएंगे और अंदर भरेंगे, अंदर भी फ्रेंट्स हमें दबा कर ही भरना है, चारो तरफ से ताकि यह अपना शेप ले ले अच्छे से यदि फ्रेंट्स आप इसे चीनी के साथ बनाओ, तो चीनी को पीस कर ही डाले, या तो फिर शक्कर का बुरा ले ले और यह देखिए, अब हम इसे धीरे से खोल लेंगे, और यह देखिए, हमारा मोदक रेड़ी है यह देखिए फ्रेंट्स, पिस्ते की कतरन से मैंने उपर से गार्निश कर दिया है, और एक नारेल से हमारे छे मोदक बनकर रेड़ी हुए है एक दो मोदक बनाने के बाद फ्रेंट्स, यदि आपका मिक्स्चर ठंडा हो क्या हो, तो आप उसे थोड़ा सा गरम कर लीजिए, तो बच्चे हुए मिक्स्चर से बागी की मोदक इजीली रेड़ी हो जाएंगे मोदक बनाने में बस इस बात का ध्यान रखें, कि नारेल को ग्राइन करने के बाद उसका मेजरमेंट जरूर कर ले, ताकि हम उसी मेजरमेंट से हाफ गुड या चीनी डाल सकें, आप अपने टेस्ट के अको डिंग थोड़ा सा गुड कम डाल सकते हो फ्रेंट्स, पर हाफ क आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे, तो मिलते हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबाई